इंसान की जान की कीमत क्या है? अगर ये सवाल आपसे पूछा जाए तो आप कहेंगे कि जान की कोई कीमत नहीं हो सकती, किसी की जान अनमोल है। लेकिन कलयुग के इस दौर में किसी इंसान की जान अब नींबू से ज्यादा कीमती नहीं रही। सुनने में ये काफी अजीब सा लगे, लेकिन ऐसा ही कुछ हुआ है बिहार के पूर्वी चंपारण में, जहां कथित तौर पर एक सास ने अपनी बहू की हत्या सिर्फ एक नींबू की वजह से कर डाली है। तो कैसे एक नींबू ने किसी की जान ले ली है, आपको हम बताते हैं और ये भी दिखाते हैं कि अब लोग कैसे छोटी-छोटी बातों पर किसी की जिंदगी से खिलवाड़ कर अपना परिवार बर्बाद करने लगे हैं। अब नमस्कार, आप Janta Junction देख रहे हैं और मैं आपके साथ वंदना, कैमरा पर्सन ओम प्रकाश के साथ। माना कि नींबू का दाम अभी आसमान छू रहा है, लेकिन क्या कभी आपने सपने में भी सोचा है कि नींबू के लिए कोई किसी की जान ले सकता है? नहीं सोचा, लेकिन अब आपको सोचने की जरूरत है और सावधान रहने की भी। जी हाँ, नींबू महंगा होने की वजह से भले ही आम लोगों की जिंदगी से अब बहुत पहले ही दूर हो गया है, मगर वहीं नींबू अब किसी की जिंदगी तक छीनने पर उतारू हो गया है। खबर बिहार के पूर्वी चंपारण जिला के छौरा दानो थाना अंतर्गत आने वाले चैनपुर गांव की है, जहां नींबू तोड़ने के विवाद में रिश्तों का खून हो गया है। एक परिवार नींबू की वजह से बर्बाद हो चुका है, जहां एक बहू के साथ उसकी सास और दो नंदों ने मारपीट की है और उसका गला दबाकर अब उसकी हत्या कर दी गई है और वजह है नींबू। मृत महिला की पहचान चैनपुर गांव की रहने वाले सुनील बैठा की पत्नी काजल देवी के रूप में की गई है। बता दें, सास और दोनों ननद अपनी बहू को नींबू तोड़ने की वजह से पहले उसका गला दबाते हैं और फिर उसके साथ मार पीट कर उसको मार डालते हैं और उसके बाद खुद को बचाने के लिए, ताकि गांव वाले उन पर आरोप ना लगाए, वो दोनों वहां से घर से फरार हो जाते हैं। मरने वाली महिला के मायके वाले को जैसे ही इस बात की सूचना मिली, वो उसके पास आते हैं और अपनी बेटी को देख जोर जोर से रोने लगते हैं। उसके बाद दूसरी ओर पुलिस को इस बात की जानकारी दी गई। पुलिस भी आती है और महिला के शव को अपने कब्जे में लेकर उसे पोस्टमार्टम के लिए मोतिहारी के सदर अस्पताल में अब भेज दिया गया है। पुलिस के मुताबिक महिला के सिर पर चोट है और गले में रस्सी के निशान भी पाए गए हैं। ऐसे में अब महिला का पति और ससुर किसी और राज्य में रहकर काम करते हैं, उनसे भी पूछताछ की जाएगी, इसलिए उनकी भी तलाश जारी है। उनको भी फोन मिलाए जा रहे हैं और उनको उनको बुलाया गया है पुलिस स्टेशन, ताकि उनसे भी बातचीत करके इस मामले में आगे जानकारी ली जा सके। और तो वहीं मृत महिला की सास और दोनों ननद जो कि महिला को मारने के बाद तभी से फरार है, उनकी भी खोज की जा रही है। ऐसे में जिस तरीके से एक नींबू के लिए बहू को पीट पीट कर गला दबाकर हत्या करने का मामला जब से प्रकाश में आया है, तभी से पूरे गांव में सन्नाटा पसर गया है। अब पुलिस इस मामले में जांच कर सच्चाई का पता कर रही है कि क्या किस तरीके से उस महिला की जान गई है। क्या नींबू तोड़ने की वजह से सास और नंदों ने उस बहू की यानी कि उस महिला की जान ली है, या फिर बात कुछ और है, बस नींबू का एक नाम दिया जा रहा है। लेकिन अब सोचने वाली बात यह है कि आखिर हमारा समाज किस ओर जा रहा है।
कैसे कोई आखिर एक नींबू के लिए किसी की जान ले सकता है? नींबू आज भले ही कहीं 150 तो कहीं 200 रुपए किलो मिल रहा है, लेकिन जरा बताइए आप, किसी की जिंदगी की कीमत क्या नींबू से आप लगा सकते हैं? क्या नींबू से के दामों से बढ़कर किसी की जिंदगी की कीमत नहीं है, या फिर अब जिंदगी की कीमत भी लगाई जाने लगी है? अब आपकी क्या राय है इन सारे मामलों को देखते हुए, या फिर जिस तरीके से ये मामला सामने आया है कि नींबू को लेकर एक बहू की जान ले ली गई है? हमारे कमेंट बॉक्स में आप अपनी राय बता सकते हैं और बाकी अन्य खबरों को जानने के लिए देखते रहे जनता जंक्शन। धन्यवाद।